जहर भी इतना महंगा हो सकता है? हाँ, जब उपचार मुश्किल हो तो उसकी दवा मुश्किल से मिलती है। कैंसर, ब्रेन ट्यूमर जैसी बीमारियों का अब तक इलाज नहीं मिला है, लेकिन बिच्छू के जहर की कुछ उम्मीदें ज़रूर बनी है। अब भी चल रही है। आइए जानते हैं बिच्छू का जहर इतना महंगा क्यों होता है। एक बूंद पानी की कीमत शायद कोई न समझे, लेकिन एक बूंद के जहर की कीमत अगर हम सौ डॉलर यानी आठ हज़ार रुपये से ज़्यादा कहे तो शायद आपको यकीन नहीं होगा। यह सच है। दुनिया के सबसे खतरनाक बिच्छू का जहर भी काफ़ी महंगा मिलता है। रिपोर्ट के माने तो करीब साढ़े तीन लीटर बिच्छू के जहर की कीमत ढाई अरब रुपये से ज़्यादा होती है। इसे अगर हम एक कम मात्रा में समझ कर देखें तो एक बूंद जहर की कीमत करीब 135 डॉलर आएगी। आज की इस न्यूज़ में आज हम आपको बताएंगे बिच्छू के जहर के बारे में डिटेल में। पहले नाम जान लीजिए। सबसे खतरनाक बिच्छुओं में से एक का नाम है डेट लगा है। दिलचस्प बात यह है कि इसका जहर इतनी सावधानी से निकाला जाता है उसे चोट ना पहुंचे। ऐसे में बिच्छू के डंक में बिजली के हल्के झटके दिए जाते हैं। जिस समय जहर निकल रहा होता है उस दौरान पास मौजूद इंसान की मौत का भी खतरा रहता है। इससे बचने के लिए विशेष प्रोटोकॉल का पालन भी करना पड़ता है और जो जरा से बिच्छू होने के बाद इंसान की मौत भी वहां पर हो सकती है। सामान्य तौर पर एक बिच्छू से 0.5 mg जहर निकलता है। आप सोच रहे होंगे कि इतने खतरनाक बिच्छू के महंगे जहर का क्या होता होगा। आर्थराइटिस जैसे कई बीमारियां इंसानों के शरीर में होने वाले असहनीय दर्द के इलाज में इसका इस्तेमाल होता है। कैंसर के इलाज में भी इस जहर का इस्तेमाल होता है। ब्रेन ट्यूमर का भी इलाज किया जाता है। डायबिटीज़ के मरीजों के इलाज भी इससे होते हैं कि यह अलग अलग देशों के नियम के आधार पर होता है। इतना ही नहीं, एक्सपर्ट बताते हैं कि बिच्छू की दुनिया भर में 2000 से भी ज़्यादा प्रजातियां हैं और ये हमेशा अंधेरे में छिप कर रहते हैं और ज़्यादातर बिच्छू रात में ही बाहर निकलते हैं और इनको ठंडी या गर्मी इतना एहसास नहीं होता है। किसी भी वातावरण में ये कंफर्टेबल रह सकते हैं। दोस्तों, आपने जाना कि बिच्छू का जहर इतना महंगा हो सकता है। सच में कई अलग अलग तरीके से बिच्छू का जहर काम आता है। आज का इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो दोस्तों अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि बिच्छू की वैल्यू भी हमें समझ में आए। फिर से मिलेंगे नए वीडियो के साथ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।